जबलपुर के 20 से अधिक प्रमुख भ्रमणीय और दर्शनीय स्थलों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। इनका क्लॉकवाइज जो है रूट सेट किया गया है। ये रेलवे स्टेशन है, यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले चलते हैं डूमना नेचर पार्क। यहाँ पर साइकिल ट्रैक है, बहुत ही अच्छा पार्क है। इसके अलावा जो है बटरफ्लाई गार्डन है यहाँ पर, और इसके साथ जो एक लेक है जिसका नाम है खंडारी लेक। इस लेक के जो बगल में है वो दीवार बनाई गई है जिसके ऊपर से पानी ओवरफ्लो होके गिरता है। इसमें घड़ियाल वगैरह भी है और जंगल में हिरन आदि भी पाए जाते हैं। काफ़ी अच्छा जो है टाइम स्पेंड करने का जगह है। यह डूमना एयरपोर्ट के पास में है। इसके बाद जो अगला प्लेस है बरगी डैम। यहाँ पर जो है बिजली बनती है, पर जो है यहाँ गेट बने हुए हैं, वहाँ पर आप जो है प्राकृतिक नज़ारा देख सकते हैं। हल्की फुहार आती है पानी की। इसके साथ में जो डैम है इसमें क्रूज बोटिंग का मज़ा ले सकते हैं। रेस बोटिंग भी जो है इसमें चलती है। पावर हाउस में जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक लगा बिजली बनाने का संयंत्र जो है उसको आप देख सकते हो। काफ़ी अच्छी जगह है ये। इसके बाद चलते हैं इसी रूट से वापस की तरफ, जमनतारा ब्रिज से शुरू करते हैं। जमनतारा ब्रिज जो है वो रेलवे और जो रोड दोनों ब्रिज है एक साथ, वहाँ पर काफ़ी सुंदर नज़ारा है। नीचे से नर्मदा नदी और साथ में घाट, और घाट पे जो लोगों की आस्था है वो वहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद अगला स्थान है पांचवा, इसी से जब सीधा चलेंगे रूट से वो आएगा ग्वारी घाट। ग्वारी घाट के बीच में जो है एक मंदिर है, यहाँ पर आप बोटिंग का मजा ले सकते हो। रात के समय यहाँ पर महा आरती होती है। घाट पर काफ़ी भीड़ रहती है। इसके आसपास जो है बहुत ही सुंदर सुंदर मंदिर और घाट बने हुए हैं। काफ़ी अच्छा जो है पॉपुलर ये स्थान है, यहाँ पर आप आनंद ले सकते हैं। इसके अलावा इसी के पास ही जो है गुरुद्वारा है, गुरुद्वारे के अंदर म्यूजियम भी है, लंगर चलता रहता है यहाँ पर। इसके बाद अगले इसी रोड से चलते हैं, इसी ट्रैक पर आगे तो है तिलवारा घाट। बड़े नए ब्रिज के साथ में एक पुराना छोटा ब्रिज है जिस पर आप बैठ करके जो है शांति का जो है अनुभव ले सकते हैं। घाट जो है वो पक्का बनाया हुआ है तिलवारा घाट, काफ़ी अच्छा जो है साफ सुंदर घाट है। यहाँ पर जो है बोटिंग का भी नज़ारा लिया जा सकता है। इसके बाद में जो है इसी रूट पर जब हम आगे चलते हैं धुआंधार फाल की तरफ, तो ये रास्ते में आता है लमेटा घाट। एक छोटा सा घाट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। यहाँ पर यहाँ पर आप काफ़ी समय जो है स्पेंड कर सकते हैं, यहाँ पर नहा सकते हैं, अच्छा घाट है। उसके बाद सुप्रसिद्ध धुआंधार फाल, विश्व जो है इतिहास में इसका काफ़ी नाम है धुआंधार फाल का। यहाँ पर जो है आप रोप वे का मज़ा ले सकते हैं। हल्की हल्की जो फुहार आती है जब पानी ऊपर से गिरता है, यहाँ पर जो है संगमरमर के जो पत्थर है उनको काट करके आकृतियाँ बनाई है, नाम लिखे जाते हैं। इस प्रकार आप यहाँ शॉपिंग भी कर सकते हो। काफ़ी अच्छा जो है स्थान है, बहुत ही ठंडा पानी है। धुआंधार फाल से कुछ ही मीटर पहले जो है आप यहाँ पर स्नान कर सकते हैं, पत्थरों के अंदर से पानी आता है। काफ़ी अच्छे अच्छे व्यू पॉइंट है यहाँ पर। इसके साथ जब धुआंधार फॉल से थोड़ी आगे जाएंगे तो स्थान आएगा चौसठ योगिनी मंदिर। पहाड़ी पर बना हुआ गोल मंदिर, नेचुरल मंदिर है, पत्थरों को जोड़ करके बनाया हुआ है। बहुत ही सुंदर जो है ये मंदिर है पहाड़ी पर, जिस पर जो है काफ़ी अच्छा व्यू बनता है। यहाँ पर मंदिर के चारों ओर परिक्रमा की जाती है और सीढ़ियों से जो है इसके ऊपर चढ़ा जाता है। ग्यारहवीं सेंचुरी का ये हिंदू मंदिर है। यहाँ पर चौसठ जो है देवियों की मूर्तियां हैं, गुफा है अंदर, बहुत ही भव्य मंदिर है। ये पूरा मंदिर काफ़ी पुराना आर्किटेक्चर से बना हुआ है। इसके जैसे इसी रास्ते से थोड़ा सा और आगे चलेंगे तो आता है भेड़ाघाट। मार्बल की चट्टानों से घिरा हुआ बोटिंग का जो है आप यहाँ पर मज़ा ले सकते हो। काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पर नज़ारा है। जब यहाँ से वापस जो है जबलपुर की तरफ आएंगे तो रास्ते में त्रिपुरी माता का जो मंदिर पड़ता है, बहुत ही प्रसिद्ध जो है ये मंदिर है माँ त्रिपुरी का। यहाँ पर काफ़ी भीड़ रहती है। माता जी के दर्शन करने के बाद जब वापस फिर जबलपुर की तरफ आते हैं तो रास्ते में आता है पिसन हरि की मढ़िया। जैन मंदिर है, बहुत ही प्रसिद्ध, पहाड़ी पर बहुत ही कलाकारी से सीढ़ियाँ लगाकर बनाया हुआ ये मंदिर। भगवान महावीर सहित 24 तीर्थंकरों की मूर्तियाँ, अंदर जो है कांस्य की मूर्तियाँ इसमें जो है बनी हुई है। नीचे जो है गुंबद बने हुए हैं, धर्मशाला है यहाँ पर रुकने की पूरा व्यवस्था है। यहाँ पर साफ पानी, मतलब बहुत ही अच्छा है। यहाँ से सिटी व्यू भी बनता है। आप जरूर पिसन हरी की मडिया एक बार घूम कर आना है। बहुत ही जो है जबलपुर के प्रसिद्ध शहरों में है। अगला है देवताल गार्डन। देवताल गार्डन में जो है एक झील है जिसमें कमल के बड़े-बड़े फूल आते हैं। ये कपल्स के लिए वैसे विशेष जगह है। यहाँ पर बहुत सारे कपल्स आते हैं, झूले लगे हुए हैं, व्यू पॉइंट बनता है सिटी का यहाँ से, जिसमें किले दिखते हैं। इसके पास ही जो है एक ऑक्सीजन गार्डन बनाया जा रहा है, अभी जो विकसित नहीं हुआ है, हो रहा है। साथ में ओशो का भी गार्डन है, वहाँ भी आप भ्रमण कर सकते हो। जब इस रास्ते पे एंट्री करते तो एंट्री करते एक छोटी काशी आता है, चार पांच छोटे छोटे मंदिर है काशी की, जो है उत्तर प्रदेश के काशी जैसा वो प्लेस बनाया गया, उसके ऊपर एक नया मंदिर भी बन रहा है, उस मंदिर में भी घूमना नहीं भूलना है वहीं पर। ये सब एक ही जगह है। इसके बाद जो अगला प्लेस आता है वो आता है कचनार सिटी का शिव मंदिर। कचनार सिटी का जो है शिव मंदिर एक बड़ी मूर्ति है जिसके नीचे गुफा है। उस गुफा में छोटे-छोटे जो है मूर्तियां रखी हुई है देवी देवताओं की। ये भी काफ़ी अच्छा प्लेस है। इसके बाद वापस आएंगे तो रानी दुर्गावती का किला जाना नहीं भूलना है। ये किला जो है बहुत ही प्रसिद्ध जो है रानी दुर्गावती का है, जो चट्टान काट करके बनाया गया है इस किले को। बगल में ही जो है पुरानी इमारतें हैं बड़ी-बड़ी, और जब इसके ऊपर चढ़कर देखते तो पूरा शहर जो है बहुत ही अच्छे से दिखाई देता है। इसके बाद में जब अगले स्थान की तरफ जाएंगे तो यह है भंवरताल गार्डन, जबलपुर का सुप्रसिद्ध गार्डन है। शाम के समय इसमें घूमने के लिए जो है टिकट लगती है दस रुपए की, और इस गार्डन में काफ़ी जो है मूर्तियां भी हैं और बहुत ही सुंदर गार्डन है ये। इसके बगल में है रानी दुर्गावती का म्यूजियम, जिसमें जो है पुरानी चीज़ें रखी हुई हैं, हमारे योद्धाओं की मूर्ति है, उनकी जो इतिहास है उसको सजीव चित्रण यहाँ पर किया गया। जब रानी दुर्गावती से थोड़ा आगे जाएंगे तो एक समा जो है शहीद स्मारक भी है गोल बाजार के अंदर, जहां एक म्यूजियम है और म्यूजियम में जो है उनकी प्राचीन जो है स्मरणीय चीज़ें रखी हुई हैं, इसको भी देखना नहीं भूलना है। और अंतिम स्थान है जब सिटी की तरफ बाहर जाएंगे जीसीएफ में पाठ बाबा का मंदिर, पहाड़ी पर बना हुआ भगवान जो है श्री हनुमान जी का मंदिर है ये। यहाँ पर जो है शाम को आरती होती है, बहुत ही प्रसिद्ध जो है मनोकामना पूर्ण मंदिर है। तो मुख्य जबलपुर के ये प्रसिद्ध स्थल थे। जो भी आपके सुझाव है वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद।